Hello guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। और आज हम जो प्रश्नों पर बात करेंगे ना, जो प्रश्न आपके लिए होंगे बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि ये जीव विज्ञान से संबंधित हैं। और आपको पता है लास्ट टाइम जो है टेट के एग्ज़ाम में, UPTET के एग्ज़ाम में जीव विज्ञान काफ़ी अच्छे प्रश्नों के साथ आया था, तो काफ़ी दिक्कत हुई थी लोगों को। तो मैं नहीं चाहता कि जीव विज्ञान के इस बार भी प्रश्न आए और आप ना कर पाएँ। तो मैं चाहूँगा कि जीव विज्ञान के जो भी टफ हैं और जो भी अच्छे एमसीक्यूज़ हैं उनको मैं आपको करा दूँ, ठीक है। दो चार वीडियो में Biology आपका ख़त्म हो जाएगा। और आप लोग जो है पिछले वीडियो नहीं देखे हैं जिसमें हम लोगों ने काफ़ी टॉपिक्स पर बात कर ली है जियोग्राफी के, तो उनको भी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। 500 MCQs की सीरीज जो कि मैराथन के रूप में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है ईवीएस का, अगर आप उसे नहीं देखे हैं तो उसका भी लिंक आपको दे दिया जाएगा। मॉक टेस्ट नहीं करे हैं, उत्तर प्रदेश का सामान्य ज्ञान नहीं देखा है, तो सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए जाएंगे। और बिना समय गवाए जो है उनको देखिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो क्या करना है आपको, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है। बिना समय को ज़ाया करे अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। 35 प्रश्न हैं इस वीडियो में। कुछ ऐसे प्रश्न होंगे जो आपने कभी पढ़े नहीं होंगे और हो सकता है वो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। लिखा है, आधुनिक वर्गीकरण का जन्मदाता या जनक किसे कहते हैं? अरस्तु, मेंडल, कैरोलस लीनियस या फंको। बताएं। आधुनिक वर्गीकरण का जनक जो है कैरोलस लीनियस को कहते हैं। द्विनाम पद्धति के जन्मदाता कैरोलस लीनियस ही हैं, ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। आरबीसी किस जीव में अनुपस्थित होती है? आदमी, काकरोच, घोड़ा या चूहा। देखिए आरबीसी की उपस्थित और अनुपस्थित के आधार पर अरस्तु ने जीवों को दो भागों में बांटा था, इनायमा और ये तो पहला प्रकार बताया, दूसरा बताया अनायमा, ठीक है। तो देखिए प्रश्न था आरबीसी किस जीव में अनुपस्थित होती है, ठीक है। तो अनायमा के जो आपके जीव जंतु होते हैं उसमें आरबीसी जो है नहीं पाई जाती है और इनायमा में जो है आरबीसी पाई जाती है। देखिए इनायमा में आपके कौन कौन से आते हैं? आदमी, घोड़ा, चूहा, इनमें जो है आरबीसी पाया जाता है। और अनायमा में आते हैं काकरोच और पेड़ पौधे जिनमें आरबीसी नहीं पाया जाता है। तो प्रश्न है आरबीसी किसमें अनुपस्थित होता है? काकरोच में आरबीसी अनुपस्थित होता है और इसे अनायमा कहते हैं। क्या कहते हैं? अनायमा कहते हैं। ठीक है, और आदमी, घोड़ा, चूहा में आरबीसी पाई जाती हैं, लाल रुधिर कणिकाएं। ठीक है, आरबीसी को लाल रुधिर कणिकाएं कहते हैं। और आदमी, घोड़ा, चूहा ये क्या कहलाते हैं? आरबीसी की उपस्थिति के अनुसार अरस्तु ने क्या बताया था इन्हें? इन्हें बताया था इनाइमा, E N I M A. अगला प्रश्न है, सिस्टेमा नेचर पुस्तक किसकी है? मेंडल, अरस्तु, थियोफ्रेस्टस या कैरोलस लीनियस की? तो यह है पुस्तक कैरोलस लीनियस महोदय की। देखिए अरस्तु जो हैं वो आपके किसके जनक हैं? जंतु विज्ञान के जनक जनक हैं। ठीक है, जंतु विज्ञान के जनक अरस्तु हैं और वनस्पति विज्ञान के जनक, वनस्पति विज्ञान के जनक जो है कौन है आपके? थियोफ्रेस्टस हैं। तो इन पॉइंट्स को आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। लिखा है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किस रंग में अधिक होती है? देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है कहाँ होती है? पौधे के हरे भाग में होती है। ठीक है, किसकी उपस्थिति में? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया लाल रंग में सबसे अधिक और बैंगनी रंग में सबसे कम होती है। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है सबसे अधिक किसमें होती है? लाल रंग में होती है। लिखा है किसकी कमी से क्लोरोफिल कैरोटिन में बदल जाता है? देखिए कैरोटिन की वजह से जो है पत्तियां क्या हो जाती हैं? पीली पड़ जाती हैं। ठीक है, तो किसकी कमी से क्लोरोफिल कैरोटिन में बदल जाता है? सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम या क्लोरीन की वजह से। तो मैग्नीशियम की कमी से जो है क्लोरोफिल कैरोटिन में बदल जाता है, जिसकी वजह से पत्तियां क्या हो जाती हैं? पीली पड़ जाती हैं। लिखा है कवक की कोशिका भित्ति बनी होती है काइटिन, लिपिड, वसा या कैल्शियम की। जो हमारा कवक होता है इसकी जो कोशिका भित्ति होती है वो काहे की बनी होती है? वो बनी होती है काइटिन की। किसकी? काइटिन की बनी होती है। अगला प्रश्न है पाइसम सटाइवम किसका वैज्ञानिक नाम है? चना, मेढक, कुत्ता या मटर। और आठवां प्रश्न है बॉस इंडिकस किसका वैज्ञानिक नाम है? मेढक, कुत्ता, गाय और सरसों। तो पाइसम सटाइवम जो होता है ये मटर का वैज्ञानिक नाम होता है। बॉस इंडिकस किसका होता है? गाय का। राना टिग्रिना मेढक का होता है। फेलिस डोमेस्टिका बिल्ली का होता है। मैग्नीफेरा इंडिका आम का होता है। ब्रेस्का कंपेस्ट्रिस सरसों का होता है। तो ये नाम आपको याद ही होने चाहिए। अगला है प्रोटोप्लाज्म की खोज निम्न में से किसने की थी? ल्यूवेनहाक, पुरकिंजे, थियोडर स्वान या रॉबर्ट हुक। प्रोटोप्लाज्म की खोज निम्न में से पुरकिंजे ने की थी। प्रोटोप्लाज्म को जीव द्रव्य कहते हैं। क्या कहते हैं? जीव द्रव्य कहते हैं। ये लसलसा होता है, ठीक है।
मतलब जीव द्रव जो है, जीव द्रव की खोज किसने की थी? पुरकिंजे ने की थी। ठीक है, और ये लसलसा होता है। जीव द्रव में जो है अस्सी परसेंट तक क्या होता है? जल पाया जाता है। क्या पाया जाता है? अस्सी परसेंट तक जो है जल पाया जाता है। इन पॉइंट को ध्यान रखिएगा। देखिए, जीव द्रव जो है एक तरल गाढ़ा रंगहीन पारभासी लसलसा वजन युक्त पदार्थ होता है। अगला आपका दसवां प्रश्न है, कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग निम्न में से किसने किया था? वाटसन एवं Crick, Robert Hooke, Rudolf Virchow या अरस्तु? बताएं आप लोग। फादर ऑफ Biology और फादर ऑफ जूलॉजी आपके अरस्तु हैं। ठीक है, तो कोशिका की खोज जो है रॉबर्ट हुक ने किया था। कब किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। सोलह सौ पैंसठ में जो है सर्वप्रथम अंग्रेजी वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने कोशिका शब्द का प्रयोग किया था। सबसे बड़ी कोशिका जो है तंत्रिका तंत्र होती है। ठीक है, सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र होती है। और सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका है, ये भी आपको ध्यान रखना है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में श्वसन होता है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में श्वसन होता है। कोशिका दो प्रकार की होती है, ठीक है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। तो को प्रोकैरियोटिक कोशिका में श्वसन होता है हिस्टोन से, प्लाज्मा झिल्ली से, माइटोकॉन्ड्रिया से या क्लोरोप्लास्ट से। बताना है आपको। देखिए, प्रोकैरियोटिक कोशिका में श्वसन प्लाज्मा झिल्ली से होता है और यूकैरियोटिक कोशिका में जो आपका श्वसन होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा होता है। अगला बहुत ही शानदार प्रश्न लिखा है, कोशिका भित्ति के संबंध में कौन सा कथन गलत है? यह केवल पादप में पाई जाती है, यह से, यह सेलुलोज की नहीं बनी होती है, जीवाणु का कोशिका भित्ति पेप्टिडोगल पेप्टिडोगल्केन का बना होता है, यह कोशिका को आकार देता है। तो देखिए, जो कोशिका होती है सेलुलोज की बनी होती है, यहाँ पर नहीं होगा, यानी प्रश्न के अनुसार बी वाला ऑप्शन जो है सही है। मतलब कोशिका भित्ति के संबंध में कोशिका भित्ति जो है पादप कोशिका में पाई जाती है या सेलुलोज की बनी होती है। कोशिका जीवाणु का कोशिका भित्ति पेप्टिडोगल, थोड़ा लंबा है और Biology में थोड़ा सा कमज़ोर हूँ तो नाम जो है थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, लेकिन याद रखिएगा पेप्टिडोगल गल केन का बना होता है, यह कोशिका को आकार देती है। कौन? कोशिका भित्ति। अगला है, कोशिका झिल्ली बनी होती है कैल्शियम, सोडियम, लिपिड की या क्रोमेटिन की। कोशिका झिल्ली बनी होती है लिपिड की। किसकी? लिपिड की। अगला प्रश्न है आपका, फैक्ट्री या प्रोटीन के नाम से निम्न में से कौन जाना जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, गाल्जी का या लाइसोसोम? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। फैक्ट्री या प्रोटीन, ये जो होता है आपका, ये होता है राइबोसोम, ठीक है। उन्नीस सौ तिरपन में रॉबिन्सन और ब्राउन ने पादप कोशिका में राइबोसोम को देखा और जी ई पैलेड ने उन्नीस सौ तिरपन में जंतु कोशिका में राइबोसोम को देखा। और यह जो है राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है। यह प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान होता है, अर्थात प्रोटीन का उत्पादन का स्थल आपका राइबोसोम है। इसी वजह से इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। किसे? राइबोसोम को। अगला है कोशिका का power house. Power house of cell किसे कहते हैं? तो ये माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं, ठीक है। और इसकी खोज अल्टमैन ने अठारह सौ छियासी में की थी। बेंडा ने इसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया दिया, ठीक है। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। लिखा है चुकंदर में वर्णी लवक पाया जाता है। चुकंदर में वर्णी लवक पाया जाता है लाइकोपिन, कैरोटीन, बीटानिन या क्रोमेटिन। बताएं। देखिए लवक जो होते हैं यह केवल पादप कोशिका में पाए जाते हैं। यह तीन प्रकार के होते हैं, हरित लवक जैसे क्लोरोप्लास्ट, अवर्णी लवक जैसे ल्यूकोप्लास्ट और वर्णी लवक जैसे क्रोमोप्लास्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है, तीन प्रकार के। इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। तो चुकंदर में कौन सा वर्णी लवक पाया जाता है? लाइकोपेन, कैरोटीन, बीटानिन या क्रोमेटिन। तो बताना है आपको। देखिए चुकंदर में बीटानिन पाया जाता है, ठीक है। लाइकोपेन आपका टमाटर में पाया जाता है, कैरोटीन भैया गाजर में पाया जाता है। गाजर में विटामिन ए पाया जाता है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम आर्गोकैल्सीफेरॉल होता है। इसकी कमी से रिकेट्स रोग होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी आंवला और टमाटर यानी खट्टे पदार्थों में पाया जाता है और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ठीक है। विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल। इससे जो है विटामिन ई की कमी से क्या होता है? जनन शक्ति में कमी आ जाती है। विटामिन के का रासायनिक नाम नेफ्थोक्विनोन होता है। क्या होता है? नेफ्थोक्विनोन, ठीक है। इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी, ई, के यानी कीड़ा, और जल में घुलनशील विटामिन विटामिन बी और सी। विटामिन बी बारह की बात करें तो इसमें जो है क्या पाया जाता है? कोबाल्ट पाया जाता है। इसका रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन होता है, ठीक है। तो चुकंदर में बीटानिन पाया जाता है, लाइकोपेन आपका टमाटर में, कैरोटीन आपका गाजर में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, वनस्पतियों को पराबैंगनी किरणों से बचाने के लिए कौन सा वर्णी लवक यानी क्रोमोप्लास्ट जो है उत्तरदायी होता है?
कौन सा वनस्पतियों को पराबैंगनी किरणों से बचाने वाला वर्णी लवक कौन सा है? कैरोटिन, फाइकोसाइनिन, ल्यूकोप्लास्ट या लाइकोपिन? ठीक है, बताएं आप लोग। तो वनस्पतियों को पराबैंगनी किरणों से बचाने के लिए फाइकोसाइनिन जो है वर्णी लवक उत्तरदायी होता है। अगला है, आनुवांशिकता का जनक निम्न में से किसे कहा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। आनुवांशिकता का जनक जो है निम्न में से किसे कहते हैं? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकता का क्या कहा जाता है? पिता कहा जाता है, फादर ऑफ आनुवांशिकता। ठीक है, आनुवांशिकता के बारे में सर्वप्रथम जानकारी ऑस्ट्रिया के निवासी जो थे ग्रेगर जॉन मेंडल, इन्होंने दी थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, फिलोसफिक जूलॉजिक्यू यह पुस्तक किसकी है? लैमार्क की, वाटसन की, डार्विन की या ह्यूगो डी व्रीस की? बताएं। फिलोसफी फिलोसफिक जूलॉजिक्यू, तो ये पुस्तक जो है ये लैमार्क भैया की है, लैमार्क की। ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। देखिए, इन्होंने लैमार्कवाद दिया था और ये कहते हैं जीवों एवं इनके अंगों में सतत बड़े होते रहने की प्राकृतिक प्रवृत्ति होती है। ठीक है, और इन जीवों पर वातावरणीय परिवर्तन का सीधा प्रभाव पड़ता है। इसके कारण जीवों में विभिन्न अंगों का उपयोग घटता बढ़ता रहता है। अधिक उपयोग में आने वाले अंगों का अधिक विकास हो जाता है और कम उपयोग में आने वाले अंगों का कम विकास होता है। इसे अंगों के कम या अधिक उपभोग का सिद्धांत भी कहते हैं, किसे? लैमार्कवाद को। लैमार्कवाद का सिद्धांत जो है इनकी पुस्तक फिलोसफिक जूलॉजिक्यू में 1809 में प्रकाशित हुआ था। ठीक है, इसी प्रकार से कह सकते हैं कि जीवों द्वारा उपार्जित लक्षणों की वंशागति होती है, जिसके फलस्वरूप नई जातियां बन जाती हैं। जैसे जिराफ की गर्दन का लंबा हो जाना। ठीक है, जब जिराफ पहले जो था ज़मीन पर चलता था, ठीक, तो जो है गर्दन झुका करके जो है खाता था, लेकिन घास खत्म हो गई तो वो पेड़ों की पत्तियों को खाने लगा। उसकी गर्दन जो है पहले छोटी थी, मतलब पहले जो है वो गर्दन को ज़्यादा यूज नहीं करता था, बाद में वो गर्दन को ज़्यादा यूज करने लगा, उसकी लंबी गर्दन हो गई। तो मतलब अंगों के कम और अधिक उपयोग के बारे में लैमार्क बताते हैं अपने सिद्धांत लैमार्कवाद में। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है, पेड़ों की छालों पर उगने वाले लाइकेन क्या कहलाते हैं? पेड़ों की छालों छालों पर उगने वाले लाइकेन क्या कहलाते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इससे जो एग्जाम में काफ़ी बार प्रश्न पूछा गया है। लाइबेरिया, कोर्टिकोल्स, सेक्सिकोल्स या रेमेनिला। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए, लाइकेन जो होते हैं ये कवक और शैवाल से मिलकर के बने होते हैं। इसमें कवक और कवक और शैवालों का संबंध परस्पर सहजीवी जैसा होता है।
ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। कवक एवं शैवाल के बीच इस तरह के सहजीवी संबंध को हेलोटिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? हेलोटिज्म कहते हैं। पेड़ों की छालों पर उगने वाले आपके लाइकेन क्या कहलाते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, आपको बताना है क्या कहलाते हैं। ठीक है, ये कहलाते हैं कार्टिकोल्स। क्या कहलाते हैं? कार्टिकोल्स कहलाते हैं। लाइकेन का अध्ययन जो है लाइकेनोलॉजी कहलाता है। सर्वप्रथम इसका प्रयोग, लाइकेन शब्द का प्रयोग थियोफ्रेस्टस ने किया था। और वायु प्रदूषक के लाइकेन संकेतक होते हैं। जहां पर अधिक वायु प्रदूषण होता है वहां पर लाइकेन भैया जमते ही नहीं हैं। ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। पेड़ों की छालों पर उगने वाले लाइकेन आपके कॉर्टिकोल्स और खाली चट्टानों पर उगने वाले सेक्सीकोल्स के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। लिखा है लाइकेन किसके सूचक होते हैं? ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या जल प्रदूषण के। तो जो लाइकेन होते हैं ना, ये आपके वायु प्रदूषण के सूचक होते हैं। अगला है बैक्टीरिया की खोज निम्न में से किसने की थी? Berzelius, Anton van Leeuwenhoek, Louis Pasteur या इवानोवस्की। देखिए बैक्टीरिया की खोज जो है अठारह में हाईलैंड के एंटॉन वान ल्यूवेनहॉक ने की थी। और फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी के जनक जो हैं, यानी जीव जीवाणु विज्ञान के जनक जो हैं आपके एंटॉन वान ल्यूवेनहॉक हैं। तो बैक्टीरिया की खोज एंटॉन वान ल्यूवेनहाक ने करी थी। अगला है क्रूसीफेरी कुल का पौधा निम्न में से कौन सा है? क्रूसीफेरी कुल का पौधा निम्न में से कौन है? कपास, भिंडी, गुड़हल या मूली। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अब जब Biology पढ़ रहे हैं तो छोड़ेंगे कुछ नहीं। देखिए आपको पता होगा पौधे जो है बीज पत्रों की संख्या के आधार पर दो भागों में बांटे जाते हैं। एक बीजपत्री पौधे उन पौधों को कहते हैं जिनके बीज में सिर्फ एक बीजपत्र होता है। द्विबीजपत्री वो होते हैं जिसमें दो दल होते हैं। ठीक है, तो बताना है क्रूसीफेरी कुल का पौधा निम्न में से कौन है? कपास, भिंडी, गुड़हल या मूली। मूली। तो क्रूसीफेरी कुल का पौधा आपका मूली है। मालवेसी कुल के पौधे कपास, भिंडी, गुड़हल हैं। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। लेग्यूमिनोसी की लेग्यूमिनोसी कुल का पौधा आपका बबूल है, छुई मुई है, कत्था है, गुलमोहर है। ठीक है, और कुकुरबिटेसी के तरबूज, खरबूजा, टिंडा, कद्दू, लौकी, खीरा, ककड़ी। ठीक है, अगला प्रश्न है रोजेसी कुल का पौधा निम्न में से कौन है? नींबू, सेब, टमाटर, सलजम। तो रोजेसी कुल का पौधा आपका सेब है। क्या है? सेब है। और नींबू रूटेसी कुल का, अभी मैंने आपको बताया ही था। सलजम, सलजम किस कुल का पौधा है ये आपको बताना है। क्रूसीफेरी कुल का पौधा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आपके लिए प्रश्न है असत्य फल निम्न में से सहतूत, कटहल, रसभरी या स्ट्रॉबेरी।
बताएं। लिखा है असत्य फल किसे कहते हैं? शहतूत, कटहल, रसभरी या स्ट्रॉबेरी? तो ये होते हैं आपके कटहल और सेब। असत्य फल आपके कटहल और सेब होते हैं। अगला है पुष्पासन निम्न में से किसका खाया जाता है? एरिल का, सेब का, कटहल का या नारंगी का? पुष्पासन निम्न में से किसका खाया जाता है? सेब का और नाशपाती का। ठीक है, आम का जो है मध्य फल भित्ति खाया जाता है। लीची का खाने योग्य भाग एरिल है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके लिए, नारियल का कौन सा भाग खाया जाता है? मध्य फल भित्ति, भ्रूण पोष, भ्रूण, बीज पत्र। नारियल का कौन सा भाग खाया जाता है? भ्रूण पोष खाया जाता है। देखिए लहसुन जो है किस कुल में आता है? लहसुन और प्याज लिलिएसी कुल में आता है। नारियल आपका पाल्मी कुल में आता है। गेहूं, मक्का, बांस, गन्ना, चावल ग्रेमिनेसी कुल में आता है। इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। और आपके लहसुन, प्याज, सुपारी, ताड़, नारियल, खजूर, गेहूं, मक्का, बांस, गन्ना, चावल, ये आपके एक बीजपत्री पौधे हैं। और द्विबीजपत्री पौधे आपके कौन कौन से हैं? देखिए द्विबीजपत्री में ऐसे पौधे आते हैं जिनके बीजों में दो पत्र होते हैं, जैसे मूली, शलजम, कपास, भिंडी, गुड़हल, बबूल, सूरजमुखी, गेंदा, नींबू, तरबूज, खरबूजा, टिंडा, लौकी, ये सब आपके द्विबीजपत्री पौधे हैं। यानी जिनके बीजों को हम काटेंगे और दो दल मिल जाए हमको, तो आपके द्विबीजपत्री पौधे हैं। अगला है सल्क कंद, निम्न में से कौन होता है? आलू, हल्दी, प्याज, अदरक। देखिए तनों का रूपांतरण के रूप में चार प्रकार से हम जानते हैं, कंद, घनकंद, सल्कंद और प्रकंद। ठीक है, तो बताना है सल्क कंद निम्न में से कौन होता है? ये होता है प्याज। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। प्रकंद आपका क्या है? हल्दी और अदरक। कंद क्या है? आलू। घनकंद क्या है? बंडा और केसर। अगला है जीवित जीवाश्म के नाम से निम्न में से कौन जाना जाता है? Zamia pygmaea, Cycas, Metasequoia, Ginkgo biloba. बताएं, जीवित जीवाश्म के नाम से सबसे छोटा अनावृत बीजी पौधा जैमिया पिग्मिया है। ठीक है, नग्न बीजी पौधे। तो बताना है जीवित जीवाश्म आपका साइकस है। क्या है? साइकस है। पाल्मी कुल का पौधा कौन है? प्याज, सुपारी, गेहूं, मक्का।
अभी मैंने आपको बताया था पालमी कुल का पौधा निम्न में से कौन सा है, तो यह है आपका सुपारी। प्याज किसका है? लिलिएसी कुल का है। गेहूं मक्का ग्रेमिनेसी कुल के हैं। केसर किस प्रकार का तना है? कंद, प्रकंद, सलकंद या घनकंद का? तो केसर जो है ये घनकंद है। क्या है? घनकंद। अब बात करेंगे कुछ पादप हार्मोन्स के बारे में जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। देखिए मैंने कहा है कि आपको कि ऐसा कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा जो आपके एग्जाम में ना आए। देखिए पादप हार्मोन्स जो है निम्न प्रकार के होते हैं, जैसे auxins, gibberellin, cytokinin, abscisic acid, ethylene, florigens और ट्राउमेटिन। तो ये आपके पादप हार्मोन है, इसी पर हम लोग बात करेंगे। पौधे की वृद्धि को नियंत्रित करता है साइटोकाइनिन, जिब्रेलिन्स, ऑक्सिन्स या एथिलीन। तो ये है आपका ऑक्सिन्स जो है ये पौधे की वृद्धि को नियंत्रित करता है। डार्विन ने 1880 में इसकी खोज की थी, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, फलों के पकाने में किस पादप हार्मोन का सबसे ज़्यादा हाथ होता है? फ्लोरिजेंस, ट्राउमेटिन, एथिलीन, साइटोकाइनिन। देखिए ये आपका है एथिलीन। एथिलीन एक ऐसा हार्मोन है, गैसीय हार्मोन है जो बर्ग द्वारा, मतलब हार्मोन के रूप में बर्ग द्वारा उन्नीस सौ बासठ में इसको प्रमाणित किया गया। फलों के पकाने में व मादा पुष्पों की संख्या में वृद्धि करने में एथिलीन पादप हार्मोन उत्तरदायी होता है। अगला है साइटोकाइनिन की खोज निम्न में से किसने की? डार्विन, मिलर, वेरिंग या कुरोसावा। साइटोकाइनिन हार्मोन की खोज जो है किसने करी थी? मिलर ने करी थी उन्नीस सौ किसमें? पचपन में। यह बौने पौधों को लंबा करने के लिए प्रयोग करा जाता है। प्रश्न है बौने पौधे को लंबा करता है ऑक्सिन्स, जिब्रेलिन, एथिलीन या फ्लोरिजेंस। तो ये होगा आपका जिब्रेलिन्स। देखिए जिब्रेलिन्स भी जो होता है ये बौने पौधों को लंबा करता है या फूल बनाने में मदद करता है। कुरोसावा जो कि जापानी मनोवैज्ञानिक थे, मनोवैज्ञानिक सॉरी वैज्ञानिक थे, 1926 में इन्होंने जिब्रेलिन्स की खोज करी थी। अगला है धान में खैरा रोग किस विटामिन की नहीं किस तत्व की कमी से होता है? जस्ता, तांबा, मैग्नीज या बोरान। बताएं आप लोग, बताएं बताएं। तो धान में खैरा रोग जो है जस्ते की वजह से होता है, लीची में पत्ती जलना पोटेशियम की वजह से, मटर में मार्क्स रोग मैग्नीज की वजह से, फूल गोभी ब्रा-, फूल गोभी में ब्राउनिंग रोग बोरान की वजह से, नींबू में लिटिल लीफ जो है तांबे की वजह से होता है, नींबू में डाई बैक जो है ये भी तांबे की वजह से होता है, और आम एवं बैंगन में भी लिटिल लीफ जो है जस्ते की वजह से होता है। तो इन पॉइंट्स को आप लोगों को ध्यान रखना है। पैंतीस प्रश्न यहीं पर हमारे समाप्त हुए। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।